धारा 370 को लेकर एक बार फिर से आरोप और प्रत्यारोपों की राजनीति शुरू हो चुकी है। राहुल गांधी ने जिस तरीके से तंज कसा था, उसे लेकर इमरान खान ने खत के जरिए यूएन में प्रस्ताव रख दिया है, जिसको लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है विधायक Sureshrathore जी। देखा जाए राहुल गांधी जी की तरफ से लगातार कश्मीर को लेकर जो है बयान सामने आए थे, एक नया बयान सामने आया है जिसको लेकर इमरान खान ने खत के जरिए यूएन में जो है बात रखी है। इस बात में जो है ये कहा गया था कि कहीं ना कहीं कश्मीर में जो लोग हैं बड़ी संख्या में मारे जा रहे हैं।
एकदम गलत है। माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जब से धारा 370 और 35 ए को समाप्त किया है, इन लोगों की छाती के ऊपर सांप लेटने लगे हैं। आज Pakistan की आइडियोलॉजी को अपनाने की बात करते हैं जो रा, राहुल गांधी, ये आज की नई बात नहीं, उन्हीं की देन है, उनके परिवार की देन है, जो आज देश गुलामी की तरफ जिसको कश्मीर को समझा जाता था, उसको आज़ाद करने में अमित शाह जी ने और नरेंद्र मोदी जी ने अपना परचम लहराया, तो इनको कठिनाई हो रही है, तकलीफें हो रही हैं। वहाँ के लोग खुली हवा में सांस लेकर आज़ादी के साथ घूम रहे हैं, तिरंगा लगा रहे हैं और वहाँ पर जश्न जैसा माहौल है। आज वो उसको बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं क्योंकि इनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है।
लेकिन सर एक चीज़ अगर हम समझे, जिस तरीके से राहुल गांधी हाल ही में आ, कश्मीर पहुंचे थे, लेकिन उनको जो है एंट्री नहीं करने दी गई गई वहाँ पे तमाम विपक्षी पार्टी के और भी नेता थे, उन्हें रोक लिया गया। आपको लगता है कि आपकी पार्टी की तरफ से भी नाट्य रूपांतरण हो रहा है कि पहले परमिशन दी जाती है फिर बाद में आने नहीं दिया जाता?
देखिए, ये गलत सोच है जो इस तरह की बातें करते हैं। माहौल ख़राब अगर कोई करेगा तो उसको निश्चित रूप से रोका जाएगा। राहुल गांधी की मंशा ठीक नहीं थी। राहुल गांधी जी की मंशा वहाँ का माहौल ख़राब करने के लिए, हिंसा भड़काने की। आज वो Pakistan को साथ लेकर जो बात करते हैं, ये हिंसात्मक बातें हैं। हम आतंकवाद को समाप्त करने की बात करते हैं, जड़ से मूल से समाप्त करने का बीड़ा जो अमित शाह जी ने, मोदी जी ने उठाया, क्या कांग्रेस नहीं जानती? कांग्रेस को नहीं पता या राहुल गांधी को नहीं पता, सोनिया गांधी को नहीं पता कि जम्मू कश्मीर के अंदर जो हालात थे आज वो सुधरने लगे हैं। आज इस उनको राजनीति में कुछ बात, कुछ ना कुछ बातें कहने के लिए ये सब बवंडर रचा जा रहा है। और मैं निश्चित रूप से इस बात से सहमत हूँ कि वहाँ पर अमन और चैन कायम है और दिन प्रतिदिन टीवी के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से और लोगों के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से जो जानकारी मिल रही है वो वहाँ पर प्रशंसा की बात है और सब लोग अमन चैन के साथ में वहाँ पर।
शुक्रिया सर R9tv से खास बात करने के लिए। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं भावना, R9tv Delhi.